हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का टाइम है और काफ़ी देर से हम लोग उठे हैं। जिया भी उठ चुकी, अरे दिखाई नहीं। <laughs> तो इधर से देखिए तो सब कोई ना उठ चुका है और हॉल पूरा खाली है। तो बहुत देर से उठे थे। मेरा आज फ़ोन ही ना चार्ज ही नहीं था, एकदम ही ज़्यादा ही डिस्चार्ज हो गया था। और पहली बार ऐसा हुआ होगा कि इतना ज़्यादा डिस्चार्ज हो गया था। तो बस उसको चार्ज में लगाए थे, चाय वाय हम लोग पी चुके हैं। और ये ना छत पे आके टहल रहे थे, मुझे आवाज़ लगा रहे थे। तो हम बोले आ रहे हैं थोड़ा देर में। कहाँ है ये, कहाँ टहल रहे हैं ये? आप टहल रहे हैं, हैं? ये आप टहल रहे हैं? नहीं उठिए पहले, उठिए चलिए। अब हम कितने भोले हैं देखिए, हम सोच रहे हैं कि ये ऊपर टहल रहे हैं, आइए बैठ गए। अच्छा, जब आप लोग रहेंगे ना, कैमरा जब सामने रहेगा तब ये टहलेंगे। और आप लोग सोच रहे होंगे कि हम कितना इनको हड़काते हैं, क्या करें, मजबूरी है। आज वो भी चेक कर लीजिएगा टंकी वाला। कल ना ये टंकी का जो सायरन है वो बजा ही नहीं था और पानी खूब गिर रहा था, गिरे पड़ा था। और हम सोच रहे हैं कि आज टंकी क्यों नहीं भर रहा, फिर बाद में देखे ना तो नहीं बज रहा था, है भरा हुआ है। और अभी ठंड आई नहीं है, लेकिन ना सुबह सुबह एकदम दिखिए तो कोहरा दिखता है, ठंडा वाला जो होता है ना, जो ठंडी की जो सुबह होती है, अब ना वैसा वैसा हल्का हल्का सा फील होता है। आप देखेंगे, देखिए पहाड़ नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा धुंध में ना छुप छुप सा गया। और खेत और सब में कोहरा कोहरा। अब सबका खेत देखने में मजा आएगा, क्योंकि जैसे ही ठंड आती है ना तो फिर खेत में गोभी, धनिया, मूली सब कुछ दिखता है, तो मजा आता है। पालक वालक मजा आएगा। चलिए झाड़ू लगा दे, पूरा छत एकदम गंदा हो गया ना, पैर में लग रहा है।
तो चलिए दिन की शुरुआत हो गई और मेरा दिमाग ऐसा उल्टा सीधा जैसे कि दिमाग होता है ना कुछ लोगों का, मेरा सेम टू सेम वही वाला है। आए थे ऊपर टहलने के लिए, थोड़ा हवा हवा लेने के लिए कि हाँ थोड़ा दिमाग शांत हो जाएगा, लेकिन जब देखे कि छत गंदा था अब मेरे दिमाग में बैठ गया, तो बस सबसे पहले छत ही साफ़ करेंगे। तो गए थे नीचे झाड़ू लेने के लिए और ये बोले थे ना कि पानी ऑन कर देना, तो एक बार चेक भी कर लेंगे, लेकिन वोल्टेज नहीं था इसीलिए ऑन नहीं किए थे और झाड़ू लेकर आ गए हैं। अब इतना बड़ा छत और सुबह का टाइम, अभी जिया के लिए नाश्ता बनाना था, बहुत था, लेकिन हम सोचे जितना हो सकेगा उतना ही कर लेंगे। तो यहाँ पर स्टार्ट तो कर चुके हैं, उधर से लगाते हुए आए, उतने में ही ना हालत <laughs> ख़राब हो गई। लेकिन फिर भी अब ठान लिए हैं कि हाँ करेंगे तो करेंगे। जब इधर बीच लगातार बारिश हो रही थी ना तो फिर झाड़ू लगाने की ज़रूरत नहीं थी, छत अपने आप एकदम साफ़ था, इतना बढ़िया साफ़ था जितना कि हम भी नहीं कर सकते थे। लेकिन हाँ अभी गंदा हो गया है और रोज़ हम लोगों का आना जाना है, हम लोग रात में भी आके ना आधा घंटा हम लोग टहलते हैं खाना खाने के बाद और थोड़ा देर इंजॉय करते हैं। तो अब जब गंदा रहेगा तो नंगे पैर चलने में ना मज़ा नहीं आता, और मेरे पैर में तो और भी है और स्लीपर नहीं पहन के चलते हैं, तो ना जब गंदा मेरे पैर में लगता है ना तो मुझे अजीब सा होने लगता है। तो यहाँ पर इतना ही हम लगाए थे, तब तक नीचे से जिया का आवाज़ आने लगा, तो ये बोले कि लाओ ना हम लगा दे रहे हैं, तुम तब तक नीचे जाओ। अभी ये लगा ही रहे थे तब तक हम भी इनको नीचे से आवाज़ लगा दिए, ये भी आ गए। रीज़न ये है कि जिया का ना कल से पेट दर्द हो रहा था, तो कल तो हल्का फुल्का बोल रही थी और सुबह ना अब स्कूल जाने का टाइम है और इनका पेट दर्द हो रहा है, तो उपाय तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो हम इनको बुलाए, हम बोले इसका थोड़ा सा चेक कर लीजिए, ऐसा तो नहीं कि नल्ला उल्ला उखड़ गया। तो इसको बैठाए, जबकि उखड़ा नहीं था, लेकिन फिर भी ये ऐसे ही कर दिए सेट। और उसके बाद इसको दे दिए हैं पुदीन हरा। अभी नहीं देते ना तो ये स्कूल फिर जाने में लेट होता या हो सकता है कि नहीं भी जाती, इसीलिए इसको जो जो मिल रहा है दवाई खिला खिला के पहले स्कूल भगाएंगे। तो ये जबकि पुदीन हरा नहीं पीती है, इसको पसंद ही नहीं, लेकिन फिर भी चलिए पी ली है। और उसके बाद उसको तैयार वैयार करके और लंच बॉक्स सब कुछ दे ओके और स्कूल भेज चुके हैं। और यही सब चक्कर में ना आज मेरा थोड़ा सा लेट हो गया है, तो ये गए हैं जिया को छोड़ने के लिए और आ भी गए। तो चलिए बहुत सही टाइम पे आए, क्योंकि मैं यहाँ का काम स्टार्ट तो कर दी थी, लेकिन जो मेन वाला है ये मच्छरदानी जो फोल्ड करने वाला ना, यही मुझसे कभी नहीं हुआ है और लगता नहीं है कि हाँ कभी हो पाएगा। तो बस हम इनको बोले कि इसको फोल्ड कर दीजिए। और आज सही बता रहे हैं ना, आज लेट हो गया ना, तो इतना ना ये जो इधर वाला जो बेड है ये मेरा सुबह सुबह ही साफ़ हो जाता है, क्योंकि फ्रंट पड़ता है और हम लोग यहीं पे सोते हैं, तो पूरा जितना भी गंदा होता है ना यहीं पर होता है, और आने जाने में अगर कोई आया तो अच्छा नहीं लगता है। तो उधर का रूम वूम सब कुछ ठीक कर चुके हैं और उसके बाद आ चुके हैं इनके लिए ना नाश्ता बनाने के लिए। तो चाय चढ़ा दिए हैं एक तरफ और अब एक पराठा बना देते हैं और चाय पराठा इनको दे देंगे तो खा लेंगे। अगर ये नहीं खाएँगे तो फिर हम तो हैं ही बना दे रहे हैं, क्योंकि आजकल क्या है ना कि इनके मूड के ऊपर है। अभी वज़न थोड़ा सा कम कर रहे हैं और अब लग रहा है हमको भी वज़न थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। पहले डॉक्टर बोले कि वज़न बढ़ाओ वज़न बढ़ाओ, अब हमें उलझन हो रही है। हल्का सा भी जब वज़न अप डाउन होता है ना तो फिर आपको अपने से मालूम चल जाता है कि हाँ वज़न अब थोड़ा सा बढ़ा। और सब लोग तो कह रहे हैं कि नहीं अभी ठीक हो गया, अब ठीक हो गया, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि हाँ थोड़ा सा बस या तो इसी में रुक जाए या तो थोड़ा सा कम हो जाए। उसके बाद नाश्ता वास्ता हम लोग कर चुके हैं, घर का जो काम वाम है वो भी हो गया है और लास्ट का ना इधर का जो पोछा लगाना था पोछा भी लगा रहे थे किचन का, यानी सारा काम हो गया, दूध भी चढ़ा दिए, सारे रूम में ना पोछा लगाते हुए और उसके बाद चले जाएँगे नहाने के लिए। पहले पोछा तो लग जाए, मेरा जब से मॉप ख़राब हुआ है ना तब से तो मेरा दिमाग भी ख़राब हो गया है। <laughs> इतने बड़े घर में ना अब बार बार पोछा पहले धो फिर ऐसे करो तो उलझन होती है, ऊपर से हाथ लगाओ। अब तो ये वाली जो बाल्टी है ना ये भी एकदम टूट चुकी है और किस दिन ऐसा हो जाए कि ये एकदम ही सुसाइड कर ले और उसके बाद इसको बाहर ही फेंकना पड़ेगा तो बहुत। और ये है शाम की, शाम की क्या है, रात की क्लिप है, मुश्किल से साढ़े नौ हो रहा था और ये ना रामलीला से आए और इनको हम लगा दी क्योंकि मैं रील्स बना रही थी तो हम इनको भी समझाए हम कि चलिए ना ये वाला रील्स हम लोग बनाते हैं और उसके बाद क्या होता है ये आप लोग भी देख लीजिए। <laughs> तो यहाँ पे ना इनको पहले हम दिखा रहे थे कि ये ये डायलॉग है, ऐसे ऐसे करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फ़िल्टर सेट हो चुका है और अब डायलॉग भी शुरू हो चुका है और उसके बाद ना मेरा मार खाना भी शुरू हो चुका है और इतनी ज़ोर से ये मारे ना, जैसे कि जब इंसान अपने रोल में जब घुसता है ना तो उसके बाद उसको समझ में नहीं आता और इतने भोले हैं इनको कुछ पता ही नहीं चला कि आखिर हुआ क्या, लेकिन बहुत तेज़ वाले मारे और जब मारे ना तो पता नहीं क्यों मुझे इतनी तेज़ हँसी आई। और उसके बाद हम इनको पानी का बॉटल दे रहे थे, हम बोले ऐसा करिए आप पानी के बॉटल से मारिएगा ताकि जो इतने साल में जितना भी आपके अंदर का वो होगा कि भाई औरत को मारना और ना इसी बहाने मार लीजिए, तो हँसी मजाक अपनी जगह। और सही बता रहे हैं आज का वो दिन था कि हम लोग ना घंटों खूब हंसे, पहले हम और जिया ये रील्स बनाए और उसके बाद फिर इनके साथ बनाए। तो ये नहीं कह सकते हैं कि आपके पास बहुत पैसा हो, लोग हो, तभी आप खुश रह सकते हैं। कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ से ना इंसान बहुत इंजॉय करता है। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। Bye bye.